Now recently आपने देखा होगा कि एक बहुत ही इंटरेस्टिंग जियोपॉलिटिकल डेवलपमेंट हुई है। चाइना के जो विदेश मंत्री हैं ये रिसेंटली आए हैं इंडिया में। ये हालांकि बहुत से कंट्रीज का टूर कर रहे हैं। सबसे पहले चाइना के विदेश मंत्री गए पाकिस्तान में। पाकिस्तान में जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन है वहां पर मीटिंग अटेंड करी। उस मीटिंग के बाद ये कुछ सेकंड्स के लिए गए अफगानिस्तान में, फिर वहां से सीधा आए इंडिया और अब इंडिया से सीधा यहाँ पर गए हैं नेपाल में। अब इंडिया की जो इनकी विजिट थी, मैं टू बी ऑनेस्ट मैं आपको ये बता रहा हूँ, ओवर द इयर्स मैंने जब इंटरनेशनल रिलेशंस को प्रॉपरली कवर किया है, स्टडी किया है, मैंने कभी भी इंडिया में एक चाइनीज लीडर का वेलकम इतने कोल्ड तरीके से, इतने ठंडे तरीके से नहीं देखा जैसा वैंग यी के साथ हुआ था। यहाँ पर आप देख पाएंगे, इस पे काफ़ी आर्टिकल्स भी पब्लिश हुए हैं कि चाइना के विदेश मंत्री को बहुत ही कोल्ड वेलकम मिला इन न्यू दिल्ली। और एक्चुअली इन्होंने कोशिश ये करी थी कि इनकी मीटिंग तीन लोगों से हो, Ajit Doval national security adviser, S Jaishankar विदेश मंत्री इंडिया के, और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी। मोदी जी ने इनसे मिलने से मना कर दिया। ये कई रिपोर्ट्स क्लेम कर रही है कि इन्होंने अपनी तरफ से कोशिश करी कि मोदी जी से भी एक वन टू वन मीटिंग हो जाए, मगर मोदी जी ने यहाँ पर मीटिंग नहीं करी। इनकी प्राइमरली यहाँ पर मीटिंग हुई है जयशंकर साहब से और अजीत डोभाल साहब से। और मोदी जी का यहाँ पर वैंग यी से मिलना बनता भी नहीं था, क्योंकि आप अगर सोच कर देखें तो बिल्कुल इंडिया में आने से पहले कुछ ही घंटों पहले इन्होंने पाकिस्तान में खड़े होकर एक कश्मीर को लेकर काफ़ी कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट दे दी कि चाइना सपोर्ट करता है पाकिस्तान को इनके कोर इश्यूज में, जो इस्लामिक कंट्रीज चाहती है कश्मीर को लेकर वही चाइना चाहता है। तो बहुत ही ऑब्वियस बात है, ऐसी स्टेटमेंट के बाद इंडिया में इनको कोई बहुत ज़्यादा बड़ा वेलकम नहीं मिलने वाला था। उसके अलावा भी आप अगर देखें तो गलवान वैली इंसिडेंट जब हुआ था तब से लेकर अब तक ये पहले मेजर चाइनीज मिनिस्टर हैं जो भारत को विजिट कर रहे हैं। तो ऑब्वियसली जो इनकी पहली विजिट थी ये भी काफी हद तक खराब होने वाली थी। मगर आप यहाँ पे डेफिनेटली मुझसे ये पूछेंगे, क्या चाइना इंडिया की तरफ एक दोस्ती का हाथ बढ़ा रहा है, क्या ये एक आउटरीच है टुवर्ड्स इंडिया? वेल देखो, आ, मैं यहाँ पे जो वैंग यी ने कहा है सिर्फ यही नहीं आपको बताऊंगा, जो चाइना का ऑलमोस्ट जो सरकारी मीडिया है इनका ग्लोबल टाइम्स, वो लोग यहाँ पर क्या कह रहे हैं इस मीटिंग के बारे में, ये भी जानना इंपॉर्टेंट है। इससे ओवरऑल पूरे चाइना में क्या इनकी सोच है, क्या इनका सरकारी मीडिया कह रहा है, इनके विदेश मंत्री क्या कह रहे हैं, ये सब जान के आपका माइंड काफी हद तक क्लियर होगा इस मैटर में। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये आर्टिकल है बाय ग्लोबल टाइम्स, और मैं इंटरेस्टिंगली यहाँ पर ये देखकर काफी सरप्राइज था, प्लेजेंटली सरप्राइज था कि बहुत ही लंबे समय के बाद चाइना के सरकारी मीडिया ने खुद एक्सेप्ट किया है कि इंटरनेशनली इंडिया का स्टैचर काफी हद तक बड़ा है। मैं तो खैर ये आर्टिकल तीन चार बार पढ़ चुका हूँ, ये आपको जो पार्ट है दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख पाओगे ये लोग कह रहे हैं कि इंडिया की जो स्ट्रेंथ है, इंडिया की ताकत, इंडिया का सेल्फ कॉन्फिडेंस, इंडिया का इंटरनेशनल स्टेटस, ये रिसेंटली डेवलप हुए हैं इनॉर्मसली, और बिल्कुल हुए हैं। मैं आज के समय, मुझे याद है इंडिया क्या था 2005 में, 2010 में, तब से लेकर अब तक जायंट लीप आया है। अगर आप बहुत यंग है तो आप इतना इसका फील नहीं कर पाएंगे, मगर मेरे जैसा आदमी जेन्युइनली देख सकता है एक ह्यूज लीप आया है इंडिया के ओवरऑल स्टैचर में। फिर आगे देखिए, ये जो तारीफें हैं करके घूम फिर के चाइना पहुंचता है मेन पॉइंट पे, वो है यूक्रेन।
ये जो पूरी विजिट थी इसका एक कोर रीज़न यूक्रेन था। चाइना के विदेश मंत्री कोई खास निराली बात यहाँ पर करके नहीं गए इंडिया चाइना रिलेशंस के बारे में। वैसे आप अगर देखो तो वैंग यी ने ऐसे ये कह दिया कि मेरे हिसाब से तीन पॉइंट अप्रोच हमारी होनी चाहिए। ये चाइना के लोग खूब करते हैं, तीन पॉइंट अप्रोच, फोर पॉइंट अप्रोच। तो तीन पॉइंट अप्रोच यहाँ पर क्या कह गए हैं कि पहली बात तो लॉन्ग टर्म विजन, आज से 10-20 साल के बाद का आप सोचिए। फिर आगे ये कहते हैं कि एक दूसरे की जो डेवलपमेंट है ये विन विन मेंटेलिटी के साथ देखनी चाहिए, एक दूसरे को ऐसे व्यू नहीं करना चाहिए कि एक ज़रा डेवलप कर रहा है, एक अब ज़रा कैचअप कर रहा है। फिर आगे ये कहते हैं कि मल्टीलैटरल प्रोसेस में कोऑपरेटिव पोस्चर होना चाहिए। ये जी मेन मुद्दा है यहाँ पर चाइना के विदेश मंत्री का, इनके विजिट का, क्योंकि ये यहाँ पर बेसिकली ये चाहते हैं कि इंडिया का जो अभी तक स्टांस रहा है न्यूट्रलिटी का यूक्रेन के इशू को लेकर, रशिया के इशू को लेकर, ये इन द फ्यूचर बना रहे। क्योंकि आप सोच कर देखिए, चाइना को भी बहुत ज़्यादा सहारा मिलता है जब इंडिया भी प्रो वेस्ट नहीं हो जाता, इंडिया भी न्यूट्रल रहता है यूक्रेन के इशू को लेकर। नहीं तो चाइना भी बहुत ही अकेला फील करता है कि दुनिया में हम अकेले ही मेजर कंट्री हैं जो रशिया का ओपनली सपोर्ट कर रहे हैं या फिर कई जगह एब्सटेन कर रहे हैं। तो चाइना बेसिकली ये चाहता है कि इंडिया इन द फ्यूचर जो ये यूक्रेन के इशू को लेकर अपना पोस्चर है ये बनाकर रखिए। और यूक्रेन का मेंशन आप देखोगे इस आर्टिकल में बहुत बार किया गया है, पंद्रह बार आप देखोगे इस आर्टिकल में आपको यूक्रेन का मेंशन आपको मिलेगा। इवन जो इंडिया की उन्होंने तारीफ करी है स्टेटस की, अगर मैं आपको दिखाऊं ये जो स्टेटस वाली लाइन थी, इंडिया का स्टेटस डेवलप हुआ है, उसके बाद भी सीधा पहुंचते हैं ये यूक्रेन क्राइसिस पर। ये यहाँ पर कह रहे हैं कि देखिए यूक्रेन क्राइसिस पर जो इंडिया और चाइना मिलके खड़े हुए हैं ना, इससे हमको एक नई विंडो मिली है। इससे हमको ये दिखाया कि ऐसा नहीं है कि हर मामले में हम एक दूसरे के अगेंस्ट खड़े हैं, कई इश्यूज हैं जहां पर हम कोऑपरेट भी कर सकते हैं, मल्टीलैटरल फोरम में खड़े हो सकते हैं, जहां पर हम दोनों की आवाज़ सेम ही होगी। फिर आगे देखिए ये यहाँ पर पॉइंट उठाते हैं यूएसए का। बेसिकली चाइना कभी भी ये नहीं चाहेगा कि इंडिया कंप्लीटली यूएसए के कैंप में चला जाए। तो आगे ये कहते हैं कि देखिए USA has stepped up courting India against Russia. USA अब पूरा दबाव आप पे डालेगा, ना सिर्फ दबाव, एक्चुअली इन्होंने जो ये लाइन यूज करी है ना कोर्ट करना, कोर्ट ज़्यादातर आशिकी में होता है, कोई लड़का एक लड़की को कोर्ट करता है उसे शादी करने के लिए। तो यहाँ पर ये कहने हैं कि US has stepped up courting India against Russia. US चाहता है कि इंडिया एक बार को रशिया के अगेंस्ट खड़ा हो जाए। एक पेंटागन ऑफिशियल ने provided lip service by promising oil and military equipment to India. ये यहाँ पर कह रहा है चाइना का स्टेट मीडिया खुद कह रहा है यहाँ पर कि यूएस की तरफ से बड़े ऑफर आएंगे इंडिया को, यूएस बहुत ही बड़े स्केल पर ऑयल देगा खुद अपना। वो कहेंगे कि आप रशिया का ऑयल क्यों परचेज कर रहे हो, हमारा ऑयल परचेज कर लो, और मिलिट्री इक्विपमेंट भी देंगे इंडिया को। कि आपका मेन इशू क्या है कि रशिया से मिलिट्री इक्विपमेंट आता था ना, मिलिट्री इक्विपमेंट बहुत ही बड़े स्केल पर हम आपका रिप्लेस कर देंगे। और तो और यहाँ पर ये, ये भी ऐड कर रहे हैं कि यूएसए ने क्वाड एलाई जो है जापान, उसका भी यूज करना स्टार्ट कर दिया है ताकि इंडिया अपना जो स्टांस है यूक्रेन के इशू को लेकर चेंज कर ले। इस पूरी विजिट में यूक्रेन के मुद्दे के अलावा आपको कुछ खास नहीं मिलने वाला। और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि इन्होंने अर्नब गोस्वामी को भी कोट कर दिया है। मैं, मुझे लग रहा है मैं सही में सपना देख रहा हूँ कि चाइना का सरकारी मीडिया अर्नब गोस्वामी की तारीफ कर रहा है अपने आर्टिकल में। अजीब है, यहाँ पर ये कह रहे हैं मगर इंडिया का जो स्टांस रहा है बहुत कंसिस्टेंट रहा है यूक्रेन के इशू को लेकर। जो इंडिया के टीवी एंकर है अर्नब गोस्वामी, ये यहाँ पर ओपनली कह चुके हैं कि इंडिया कोई सैटेलाइट स्टेट नहीं है यूएसए की। तो बेसिकली चाइना यहाँ पर ये मान के चल रहा है कि जो स्टांस इंडिया ने यूक्रेन के इशू को लिया है, थोड़ा सा आप कह लीजिए झटका दिया है यूएसए को, क्वाड को, ऐसा ही स्टांस अगर इंडिया फ्यूचर में रखता है तो चाइना के साथ भी धीरे धीरे इनके रिलेशंस और इंप्रूव हो सकते हैं। बेसिकली ये यही कह रहे हैं कि क्वाड से और दूर होते रहो, यूएसए से और दूर होते रहो, एंड परहैप्स धीरे धीरे हम अपने रिलेशंस भी इंप्रूव कर सकते हैं। तो क्वेश्चन ऑफ कोर्स इंडिया के सामने यही है कि क्या ये गैम्बल इंडिया खेलेगा कि फिर से हम चाइना का भरोसा करें, एक ऐसे चाइना का जो अभी अभी पाकिस्तान को सपोर्ट प्रोवाइड करके आया है कश्मीर के इशू को लेकर, वेरियस और इशूज़ को लेकर। तो अगेन मोस्ट प्रॉब्ली इंडिया यहाँ पर चाइना की ज़रा सुनेगा नहीं। यूक्रेन इशू बहुत ही यूनिक है। कल को अगर मान लो कोई और इशू आता है, ताइवान का इशू या फिर इंडो पैसिफिक में, वहाँ पर इंडिया जेन्युइनली यूएस के साथ, क्वाड के साथ खड़ा होता हुआ आपको दिखेगा। ना यहाँ पे मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि जो भी नॉलेज मैंने आपको यहाँ पर दी है चाइना के विजिट के बारे में, चाइना का स्टेट मीडिया का क्या रहा है इसके बारे में, यहाँ पे यह सब जानकर आपका क्या मानना है कि जो चाइना की मेन इच्छा है, इंडिया को इसको फॉलो करना चाहिए कि इन द फ्यूचर भी हम क्वाड से दूरी बनाकर रखें और यूएसए को दूर रखें, या फिर आप मानते हैं कि नहीं, नेवर ट्रस्ट चाइना, रशिया का केस बिल्कुल यूनिक है, यूक्रेन का केस बिल्कुल यूनिक है, इन द फ्यूचर इंडिया को प्रो वेस्ट प्रो क्वाड ही होना चाहिए। लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जेन्युइनली जानना चाहूंगा।
और ओपिनियन।
आप फाइनली मैं आपको ये भी बता दूं कि Unacademy का जो यूपीएससी कॉम्बो कोर्स है, यहाँ पर फ्लैट 20% डिस्काउंट चल रहा है। कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको दिखेगा लिंक फ्लैट 20% ऑफ, इस लिंक पे करो क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे यूपीएससी कॉम्बो पैकेज, जिसके अंडर आप यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी कर सकते हैं इन ए सिंगल परचेज। और यहाँ पे आपको दिखेगा 12 मंथ का कोर्स, 18 मंथ, 24 मंथ, 36 मंथ। अगर आपके पास अभी टाइम है, कॉलेज स्टूडेंट हो, 2-3 साल बाद आराम से एक यूपीएससी एग्जाम का अटैम्प्ट देना है, तो जो 36 मंथ का कोर्स है ये भी आप कर सकते हैं अटैम्प्ट। सिंपली यहाँ पे आपको कोड डालना है PD10 और प्राइसेस और ज़्यादा यहाँ पर गिर जाएंगे। You will get a flat 20% discount, so use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.